नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज नेटवर्क लाइफ समलग सदर कोत्वाली पुलिस ने जुवारियों को किया गिर अफ्तार जुवारियों के कबजे से 3,22,000 नगदी के साथ 8 बाइट हुआ बरामर सदर कोत्वाली टीम को मिली बढ़ी काम्याबी एसपी ओमवीर सिंग ने प्रैस वारता कर मीडिया को दी जानकारी ये खबर गाजीपुर से है जहां पुलिस ने जुवा के एक अड़े पर छापे मारी कर जुवा खेल रहे पांच जुवारियों को गिरफतार करने में सफलता हासिल की है पकड़े गए जुवारियों के पास से पुलिस ने 3,22,000 रुपया नगदी के साथ आट बाइक और जुवा खेलने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली दो ताश की गड़ी बरामत किया है कुछ अन्य जुवारी भागने में सफल रहे जिनकी पुलिस सरगर्मी से तलाश कर रही है एसपी ने प्रेस कॉन्फरेंस कर बताया कि पुलिस को कई दिनों से सूचना मिल रही थी की सदर कोतवाली क्षेत्र के टेड़वा में गोरक बिंद के घर में जुवा खेला जा रहा है सूचना पर पुलिस ने च्छा पिमारी की और जुवा खेल रहे पांच जुवारियों को मौके से गिरफतार कर लिया जबकि अन्य भागने में सफल रहे मुख्य अभियुक्त गोरक बिंद भी भागने में सफल रहा गिरफतार अभियुक्त सुगेंद लाल नंदर गंच थानाक्षेत्र के पिपरही गाउं का नर्वदेश्वर मिश्र जंगीपूर थानाक्षेत्र के बाबुरायर मृत्युननजय गुप्ता सदर कोटवाली भीम मलमौ जनपद और मिंटू वर्मा मुहम्मदाबाद थानाक्षेत्र का रहने वाला है एसपी ने बताया कि पुलिस को ये एक अच्छी काम्यावी मिली है और फरार अभियुक्तों की तलाश की जा रही है देखिए यूपी गाजीपुर से समवाद दाता राशिद अनसारी की यह खास रिपोर्ट और ऐसे ही आसपास की खबर से बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये है अपनी टीम के साथ कल एक अच्छी उप्लब्दी प्राप्त किये इसमें एक गोरग बिंद नाम का व्यक्ति था जो अपने घर में जुआ कराता था इस पुस्ट सूचना पर थाना पोतवाली सदर की पुलिस द्वारा वहां च्छापा मारा गया मौके पर पांच लोग गरतार हुए कुछ लोग अपना भाग गए वहां से आठ मोटर साइकल बरामद हुई है तथा इन लोगों से जो जुए में पैसा लगाए जा रहा था करीब तीन लाग बाइस जार रुपे वहां फड़ से बरामद हुए हैं और काफी फोन वहां पर बरामद हुए हैं जिसके आधार पर जो बरामद मोटर साइकल और फोन के आधार पर हैं अन्य अभिक्तों की भी पहचान की जा रही है और उम्मीद है कि इस पुलिस की कारवाई से जो ये एक सामाजिक कुरूती और बुराई के रूप में जुए को माना जाता है इस पर ज अमरी प्रपर्पर्टी मोटर साइकल और मॉबाइल वगेरा छोड़के भागे हैं तो उनकी सिग्रीग रप्ताली की जाएगा